जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Cibil Score क्या होता है, जिसे Credit Score भी कहते हैं। इसके कम होने से क्या नुकसान है और कम होता कैसे है, अगर कम हो जाए तो इसे कैसे बढ़ाया जा सकता है, इसमें अपडेट कैसे किया जा सकता है, ये सारी जानकारी आपको दूंगा। सबसे पहले रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, फिर पूरा देखिएगा जरूर। सारी जानकारी आपको दूंगा क्योंकि जीवन में हर व्यक्ति को लोन लेने की ज़रूरत पड़ती है, या फिर लोन लेते हैं, या फिर किसी के लोन में ग्रांटर बनते हैं, या फिर अपने पास क्रेडिट कार्ड रखते हैं, तो इससे भी Cibil Score पर बहुत फर्क पड़ता है। दोबारा आपको लोन लेने में बहुत परेशानी होती है। Cibil Score, Credit Score का मतलब अभी होता है प्रतिष्ठा, आपके प्रतिष्ठा से जुड़ा रहता है, आप पर कोई भरोसा नहीं करेगा। अगर Cibil Score खराब हो गया तो ना कोई बैंक ना कोई फाइनेंस कंपनी दस हज़ार बीस हज़ार का भी लोन नहीं देता है। तो कैसे ये ख़राब हो जाता है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप यहाँ तक गाड़ी लेने जाते हैं, बाइक लेने जाते हैं, कार लेने जाते हैं, मोबाइल लेने जाते हैं लोन पर, आपका Credit Score ख़राब है, आपका Cibil Score ख़राब है तो आपको नहीं मिलता है। अगर ज़्यादा ख़राब है, मिलता भी है, अगर Cibil Score ख़राब है, लोन आपको मिलता भी है, लोन पे सामान बाइक वगैरह मिलता भी है, तो आपका परसेंटेज बहुत हाई रहता है। ब्याज का जो परसेंटेज है बहुत हाई लिया जाता है आपसे, क्योंकि आप पर भरोसा बैंक का नहीं होता है, आप पर भरोसा फाइनेंस कंपनी का नहीं होता है, इसीलिए आपसे ब्याज ज़्यादा लिया जाता है कि इसका Cibil Score ख़राब है। अब पॉइंट पर आते हैं कि ख़राब होता कैसे। तो मैं आपको बता दूं कि आपने लोन लिया है, चाहे वो बाइक लोन हो, कार लोन हो, यहाँ तक कि बता दूं कि क्रेडिट कार्ड आपने लिया हुआ है और शॉपिंग जो आपने किया है, मतलब खरीदारी आप करते हैं, तो समय पर आप बिल भुगतान नहीं करते। जैसे क्रेडिट कार्ड से आप कोई शॉपिंग करते हैं, 50 दिन का टाइम आपको मिलता है। हर क्रेडिट कार्ड कंपनी का अलग-अलग रूल है, किसी का 40 दिन का समय मिलता है, किसी का 50 दिन का समय मिलता है, और उस पीरियड में, उसके अंदर में बिल आने के बाद आप पैसा जमा नहीं करते हैं तो होता क्या है कि आपका Cibil Score ख़राब हो जाता है। एक तो आपसे इंटरेस्ट लिया जाता है मनमानी। मैं आपको बता दूं कि क्रेडिट कार्ड पर लगभग बता दूं आपको मिनिमम 18% से लेकर आपको 40% 45% तक इंटरेस्ट ले लिया जाता है, आपको पता भी नहीं चलता है। और उसके बाद Credit Score, Cibil Score इतना ज़्यादा खराब कर दिया जाता है कि भविष्य में आपको लोन लेने में बहुत दिक्कत आता है। लोन मिलता भी है तो इतना ज़्यादा परसेंटेज पर मिलेगा कि आप बर्बाद हो जाएंगे। तो कोई भी लोन हो, चाहे गाड़ी का लोन हो, चाहे घर का लोन हो जिसे होम लोन कहते हैं, पर्सनल लोन हो, किसी प्रकार का लोन हो, चाहे छोटा ही कंपनी से, फाइनेंस कंपनी से आपने लोन ले रखा है, तो समय पर आपको इंस्टॉलमेंट जमा करना पड़ता है, समय पे किस्त जमा करना पड़ता है। अगर आपका, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि एक महीना का किस्त आपको किसी भी चीज़ का आया, किसी सामान का, किसी प्रॉपर्टी आपने ले रखा है या फिर कोई फ्लैट ले रखा है, होम लोन से मतलब बता रहा हूँ आपको। इसके अलावा बता रहा हूँ कि गाड़ी ले रखा है, बाइक, कार, कुछ भी हो, मोबाइल ले रखा है, क्रेडिट कार्ड ले रखा है, तो एक महीना चलिए आपका अगर लेट हो गया तो थोड़ा बहुत Credit Score ख़राब होता है। फिर उस पैसे को जमा नहीं करते हैं तो दूसरा महीना भी फेल हो जाता है, उस पैसे को जमा नहीं करते हैं तो तीसरा महीना भी फेल हो जाता है। इससे क्या होता है, आपके ऊपर कार्रवाई तो होती ही है, आपको नोटिस भी होता है। इसके अलावा होता क्या है कि आपका Credit Score इतना खराब कर दिया जाता है क्योंकि तीन महीना किस्त नहीं भरने के बाद आपका जो लोन है एनपीए में चला जाता है। एनपीए बोलते हैं नॉन परफॉर्मेंस एसेट, मतलब कि आपका इज्जत इतना खराब कर दिया जाता है तीन महीना नहीं जमा करने के बाद। हो सकता है कंपनी का एग्जीक्यूटिव, बैंक का एग्जीक्यूटिव या फिर एजेंसी का एग्जीक्यूटिव जहां से गाड़ी ले रखे हैं, आपने देखा होगा किसी का कार खींच के ले जाता है, किसी का बाइक खींच के ले जाता है, होम लोन है तो घर का ऑक्शन हो जाता है। तो ये होता है, सारा प्रोसेस चालू होता है तीन महीना जमा नहीं करने के बाद। उसके बाद Cibil Score आपका इतना खराब कर दिया जाता है कि भविष्य में आपको लोन कभी भी नहीं दिया जाता है। तो आप लोन लेते हैं तो उसी हिसाब से ले कि आप महीने में सही समय पर जमा कर सके। हाँ, होता है कभी दो महीने, चार महीने, छः महीने पर कभी एक आध किस्त लेट हो गया, मतलब एक किस्त लेट हो गया, दस दिन हो गया, पंद्रह दिन हो गया, बीस दिन हो गया, तो मैनेज हो जाता है। Cibil Score थोड़ा उन्नीस बीस भी होता है तो फिर रेगुलर आप हो जाएंगे तो आपका सही हो जाएगा। लेकिन दो इंस्टॉलमेंट, तीन इंस्टॉलमेंट आप फेल कर लेते हैं, फिर आपका प्रतिष्ठा बहुत ज़्यादा खराब कर दिया जाता है। आप सोचेंगे Cibil Score को बनाता कौन है, Cibil Score में पता कैसे चलता है? तो जिस बैंक से आपने लोन ले रखा है तो Cibil Score से जुड़ा रहता है। Cibil Score देखने वाली एक अलग संस्था है, एक अलग इंस्टीट्यूट है जो सिबिल देखती है लोगों का। मतलब किसी भी बैंक से, छोटा से छोटा फाइनेंस कंपनी से लोन लेते हैं तो आपका Cibil Score चेक करने के बाद सीधा पता चल जाता है कि आप कहाँ कहाँ से लोन ले रखे हैं। यह भी पता चल जाता है आपने कहाँ कहाँ से लोन ले रखा है, आपने कितना किस्त लेट किया है, आप पैसा देने में कैसा है, सब कुछ पता चल जाता है। पिछला सारा लोन रिकॉर्ड उसके सामने आ जाता है कि आपने कितना किस्त लेट किया, आपका Cibil Score कितना है, आप डिफॉल्टर तो नहीं है, सारा चीज़ पता चल जाता है। और ये जो नया लोन लेते हैं वो भी उससे जोड़ दिया जाता है, उसमें किसी प्रकार का कोई अपडेट नहीं आता है। मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि बहुत लोग हैं, बहुत सारे कंपनी, बहुत सारे इंस्टीट्यूट अभी खुल गए हैं और बहुत सारे संस्था है, कुकुरमुत्ते की तरह छोटे छोटे ऑनलाइन कंपनी खुल गया है जो कहता है मैं Cibil Score बढ़ा दूंगा पैसे लेकर। कोई लिखता है ग्यारह सौ रुपये लेकर बढ़ा दूंगा Cibil Score आपको, कोई कहता है दो हज़ार रुपये लेकर Cibil Score आपको अच्छा कर दूंगा। लेकिन मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, ये शो ऑफ करने के लिए होता है। आप देख सकते हैं आपका Cibil Score वो बढ़ा भी देगा, आपको पता भी चलेगा। लेकिन जो इंटरनल जो होता है, जो ओरिजिनल Cibil Score होता है वो कभी चेंज नहीं होता है। पैसा देकर आप उसे नहीं बदल सकते हैं। वो जब लोन लेने जाएंगे, वो व्यक्ति जब चेक करता है सिबिल के असली साइट पे जाके, तो वहाँ आपका ओरिजिनल जो आपका लेन देन रहेगा, जो आप डिफॉल्टर रहेंगे या फिर आपने कोई लोन रोक रखा है, तो उस पर ओरिजिनल सारी चीज़ बताएगी। तो Cibil Score कभी भी सुधारा नहीं जा सकता है। अगर अभी वर्तमान में ख़राब है तो सुधारा नहीं जा सकता है। सुधारा कब जा सकता है कि Cibil Score आपका ख़राब है, फिर भी आपने लोन ख़त्म कर लिया, Cibil Score भले ही ख़राब था, फिर आप धीरे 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 कोई दूसरा लोन लेकर समय पर चुकता करते हैं, या फिर क्रेडिट कार्ड आपके पास है, समय समय पर बिल भर देते हैं चार पाँच दस, तो फिर आपका Cibil Score पहले की तरह लाइन पर आ जाता है, सही हो जाता है। वो समझने लगता है कि अब बंदा सही लाइन पर आ गया है, समय पर किस्त जमा कर रहा है। दूसरा Cibil Score क्या चीज़ से खराब होता है? यहाँ सिर्फ लोन लेने से ही Cibil Score नहीं खराब होता है, लोन समय पर जमा नहीं करने से ही Cibil Score नहीं खराब होता है। किसी के लोन में आप ग्रांटर बने हैं, चाहे वो होम लोन हो या फिर किसी प्रकार का लोन है, पर्सनल लोन है, उसमें आपने ग्रांटर बना है तो ग्रांटर का भी Cibil Score खराब हो जाता है। जिसको आपने लोन दिलाया है या फिर उसने लोन लिया है, आपने सिर्फ ग्रांटर बनाया, ग्रांटर में साइन किया है, आपका भी पैन नंबर ले लिया जाता है। और होता क्या है कि अगर वो व्यक्ति समय पर जमा नहीं करता है पैसा, इंस्टॉलमेंट जमा नहीं कर रहा है, किस्त जमा नहीं कर रहा है, तो उसका जितना सिविल खराब होगा उतना गारंटर का भी सिविल खराब हो जाता है, क्योंकि वो दोनों को ज्वाइंट कर दिया जाता है सिविल को। मतलब कि आपके गारंटी पर इसको लोन दिया जा रहा है तो गारंटर का भी सिविल सेम सेम खराब होता है। अगर अगला एनपीए में चला जाता है, अगला साफ पैसा जमा नहीं करता है तीन महीना चार महीना, तो वो एनपीए में चला जाता है, तो आपका भी सिविल बिल्कुल खराब कर दिया जाता है और आपको भी भविष्य में लोन लेने में दिक्कत आती है, आपको भी लोन नहीं मिलेगा, आपको भी डिफॉल्टर माना जाएगा। अगर वो लोन नहीं चुकता करता है, वो भगोड़ा हो जाता है, वो दिवालिया हो जाता है, तो फिर आप भी दिवालिया माने जाएंगे। तो लोन गारंटर बनने से भी Cibil Score खराब होता है। तो गारंटर बनने से पहले आप देख लें कि कौन व्यक्ति सही समय पर किस्त देने वाला है या नहीं है, बंदा सीरियस है या नहीं है। तो जो जानने वाले हैं, अपने हैं, रिश्तेदारी में है, दोस्ती में है, जिसको क्लोज जानते हैं, उसी का आप गारंटर बने और समय समय पर किस्त जमा करवाते रहें, उससे पूछते रहें, ताकि आपका भी सिविल खराब ना हो। तो गारंटर बनने से भी सिविल खराब होता है, आपको बता दूं, और लोन लेने से भी सिविल खराब होता है, समय पर जमा नहीं कर रहे। लेकिन मैं आपको बता दूँ, आप लोन लेते हैं या फिर गारंटर बनते हैं और वो लोन का समय समय पे किस्त जा रहा है, किसी प्रकार का दिक्कत नहीं आ रही है, भले ही एक दो किस्त लेट हो गया हुआ, दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन, लेकिन जमा हो जा रहा है, तीन महीने से ज़्यादा कोई भी किस्त फेल नहीं हुआ है, तो फिर मैं आपको बता दूं, जिस बैंक से आपने लोन ले रखा है, जिस फाइनेंस कंपनी से आपने लोन ले रखा है, वो बैंक खुद घर चल आकर आपको डबल लोन देगी, उससे ज़्यादा लोन का ऑफर करेगी, आपको फ़ोन करके बुला कर लोन देगी। मैं आपको बता दूँ, ये सब फायदा होता है। Cibil Score ख़राब करना अच्छा करना अपने हाथ में होता है। आप समय समय पर किस्त जमा कर रहे हैं, अगली बार लोन लेने में किसी भी बैंक से आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, आपका Cibil Score अच्छा रहेगा। तो लोन लेना गलत चीज़ नहीं है, अच्छी बात है, ज़रूरत पर लोग लेते हैं और बड़े बड़े लोग लोन लेकर बिजनेस करते हैं। लेकिन समय समय पर आप पैसा जमा कर रहे हैं, समय समय पर दे रहे हैं, तो इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। आपको पूरा जमा हो जाने के बाद फाइनेंस कंपनी हो या बैंक हो, आपको बुलाकर डबल लोन देती है, आपको ऑफर करती है, नया नया ऑफर देती है, कम परसेंट पर लोन देने का ऑफर करती है। क्या? क्योंकि उसको पता है ये कस्टमर बढ़िया है, समय समय पर किस्त जमा किया है, कभी भी इसका लोन एनपीए में नहीं गया है, आपको कभी कोई परेशानी नहीं आएगी। तो अच्छाई भी है, खराबी भी है। मैंने Cibil Score के बारे में बताया कि Cibil Score होता क्या है। तो दोस्तों, ये वीडियो बनाने का मेरा यही मकसद था कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग Cibil Score के बारे में नहीं जानते हैं, Credit Score के बारे में नहीं जानते हैं, क्रेडिट कार्ड यूज करते रहते हैं, बाइक लोन पे लेते हैं, कार लोन पे लेते हैं, होम लोन लेते हैं, पर्सनल लोन लेते हैं, छोटे छोटे फाइनेंस कंपनी से लोन लेते हैं, माइक्रो लोन लेते हैं, लेकिन उसको पता नहीं कि Cibil Score होता क्या है। अगर जानकारी रहेगा, आप इसे मेंटेन करेंगे तो आपको बहुत आगे फायदा होने वाला है, नहीं मेंटेन करेंगे तो आगे चल के आपको बहुत नुकसान होने वाला है, आपको समय पर कोई भी पैसा नहीं देगा। तो दोस्तों, इसी तरह की नई नई जानकारी के लिए मेरे वीडियो में हमेशा आप बने रहेंगे और मेरे वीडियो में बने रहने के लिए मेरा चैनल आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अगर पहले से चैनल आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ, आभारी हूँ आपका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एक नया वीडियो में, एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।